स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग बात करेंगे cat dog problem और उसका advanced वर्जन। जैसे हम लोगों ने ट्रिक से निकाल लिया था कि कितने टाइम में डॉग कैट को कैच पकड़ लेगा, लेकिन आज बात करेंगे कितने टाइम में पकड़ेगा, क्या ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन आएगी, राइट, और सारा उसका डिटेल डिस्कस करेंगे, राइट। वहां तो ट्रिक से निकल आया था टाइम की वैल्यू इतनी आती है। Got the point, right? तो चलो स्टार्ट करते हैं complete discussion of cat dog problem. तो कुछ एक्सेस मान लेते हैं, ये इस एक्सेस को यूजुअली जैसे हम लोग लिखते हैं y और ये x axis. Okay, things are visible, okay. Dog की पोजीशन यहां पर है, this is the position of dog initially, okay, and this is the position of cat initially. और इनिशियली दोनों के बीच का डिस्टेंस L मान लेते हैं। तो ये चूंकि कैट ओरिजिन पर है तो इसके कोऑर्डिनेट्स 0, 0 और कैट और डॉग के बीच में जो इनिशियल सेपरेशन है वो L है, तो इसका x coordinate L आएगा और y coordinate 0 आएगा। और ये जो पूरी सिचुएशन हमें दिखाई दे रही है ये टाइम t equal to 0 की सिचुएशन है। ये जो हम लोगों ने लिखा है this is at time t equal to 0, okay. अब कैट एक कांस्टेंट स्पीड से चलती, रादर एक कांस्टेंट वेलोसिटी से चलती। अब वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब ना तो डायरेक्शन बदलनी और ना उसका मैग्नीट्यूड मतलब स्पीड बदलनी। बट डॉग के साथ कुछ और है। <clears throat> Dog की स्पीड तो कांस्टेंट रहती बट वेलोसिटी नहीं कांस्टेंट रहती। डॉग चलता है v से और वो ऐसे चलता है कि हमेशा वो कैट की तरफ एम करता है। जैसे इस समय कैट यहां पर है तो डॉग ऐसे चल रहा होगा, फिर कैट थोड़ी देर बाद आगे निकल जाएगी तो डॉग उसकी तरफ चलेगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि कुछ ट्रेजेक्टरी ऐसे तो आ रही होगी। और अगर डॉग की स्पीड कैट की स्पीड से ज्यादा है, मतलब v greater than u, तो ये डॉग कैट को डेफिनेटली पकड़ लेगा। और कुछ देर बाद सिचुएशन ऐसी आएगी, ऐसे करके दोनों कर्व मर्ज हो जाएंगे। मैं वही बताना है कि कितने टाइम बाद डॉग कैट को कैच कर लेता है। Got the point? Okay, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम, लेकिन इसका डिस्कशन वो एक कॉमन सा डिस्कशन था कि हमें टाइम निकालना था। आज हम लोग सब बात करेंगे, अच्छे लेवल का डिस्कशन करेंगे, क्या ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन आएगी, कैसे आएगी, कैसे सॉल्व करेंगे। ओके, अच्छी चीजें ध्यान से देखने की जरूरत है। तो जब कुछ time t equal to t हो चुका होगा तो मान लेता हूं कि ये डॉग यहां पहुंच गया होगा, और अगर चूंकि हमें ट्रैजेक्टरी की इक्वेशन निकालनी है तो हम इसके कोऑर्डिनेट्स भी मान लेते हैं x, y। Okay, और ये वाला जो टाइम अब था that is t। मैंने बोला मेरे हिसाब से कुछ डिफिकल्ट तो नहीं होता है, बस जरूरत होती है चीजों को स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे सारी चीजें सीखने की, ठीक है। तो मैंने बोला ना बहुत बड़ी बड़ी चीजें बहुत छोटे छोटे फंडामेंटल चीजों से बनती, चाहे यूनिवर्स को ले लो, राइट, इतना बड़ा universe but constituent fundamental particle तो बहुत छोटे हैं ना, एक मतलब एक ऐसा ही physics भी होती है, ठीक है, ओके। तो जब टाइम t था तो डॉग की पोजीशन यहां पर थी, इस P point पर, तब तक कैट भी चल चुकी होगी। तो मैं अगर तुमसे ये पूछता कि कैट कितना चल चुकी होगी तो तुम सीधे बोल देते क्या यूटी चल चुकी होगी, कितना यूटी। लेकिन मैं अगर ये तुमसे पूछता कि इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग कैट कहां पर होगी एग्जैक्टली बताओ, तो मैं एक बात बोल सकता हूं कि चूंकि डॉग की वेलोसिटी हमेशा कैट की तरफ एम करती है तो पक्की सी बात है कि कैट यहां पर होगी, क्योंकि इस समय अगर डॉग यहां पर है और डॉग का मोशन ऐसे दिया गया है कि उसकी वेलोसिटी हमेशा कैट की तरफ एम करेगी, and velocity is always tangent to the curve. इसका मतलब यहां से जो टेंजेंट ड्रॉ करेंगे वो इस एक्सिस को जहां भी कट करेगी that is the new position of cat at time t equal to t। और हमें यह भी पता है कि कैट अगर कांस्टेंट स्पीड से चलती है तो वो यूटी का डिस्टेंस ट्रैवल करेगी। इसका मतलब इस पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स आ रहे होंगे, ये वाई एक्सिस यहां लिख देते हैं, इसके जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो तो जीरो रहना है और वाई कोऑर्डिनेट कितना हो चुका होगा यूटी। ओके, ये छोटे छोटे ऑब्जर्वेशंस हैं, ये सारे हेल्प करेंगे हमारे इन चीजों को सॉल्व करने में। मैंने बता दिया कि मैं वो बेसिक डिस्कशन नहीं कर रहा हूं, हम लोग ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन निकालेंगे, सब कुछ मैथमेटिकली सॉल्व करेंगे, एग्जैक्ट कोई ट्रिक नहीं लगाने वाला। <clears throat> Trick वाला पार्ट तो मैंने डिस्कस कर दिया। ओके, एक सवाल और, टी टाइम में डॉग ने डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया होगा? Distance travelled by dog in time t is s is equal to, जब स्पीड बदल नहीं सीधे बोल दो distance equal to speed into time. Dog कितने से चलता है? V से, और टाइम कितना था? t। तो यहां से हमें टाइम पता चल गया s distance चलने का, t equal to s upon v।
Okay, t की वैल्यू s upon v के इक्वल है, ये बात भी समझ में आ गई। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि यही वाला पाथ किसने ट्रेवल किया था? डॉग ने, जिसको मैंने इस थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया ना, this is the path travelled by dog <clears throat> and that is s, and s equal to vt। Got the point? Okay, चलो थोड़ा सा आगे मूव करते हैं, इसका स्लोप लिखते हैं। तो हमें लिखना था इसका स्लोप, और स्लोप का मतलब dy upon dx। ये बात तो समझ में आ रही होगी कि जो भी कर्व हमें दिख रहा है इसका स्लोप नेगेटिव है। तुम कैसा भी शुरू कर सकते हो, ये थोड़ा ज्यादा कन्वीनियंट था इक्वेशन सॉल्व करने के लिए, अदरवाइज हम लोग मान सकते थे वाई एक्सिस नीचे, डॉग यहाँ पर, कुछ भी कर सकते हो, सोल्यूशन तो आना ही आना है। ठीक, मैंने मान लिया डॉग यहां से स्टार्ट कर रहा था, ठीक है, तो स्लोप निगेटिव आना है। लेकिन अब बात आती है स्लोप कैसे कैलकुलेट करें, तो मेरा सजेशन जो पूछता है ना उसकी कोशिश करते जाओ तो अच्छा सीखोगे। तो अब सोचते हैं स्लोप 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 स्लोप, जो वेरिएबल अभी तक बन पाए हैं उनसे पता करना है। एक बात तो यार हम लोग बोल सकते हैं ना, अगर एक हॉरिजॉन्टल लाइन यहां से ड्रॉ कर दी जाए, ये पॉइंट कुछ मान लेते m, ठीक, और एक यहां से ड्रॉ कर देते हैं, इसको मान लेते हैं n, तो यार हमें फिर एक ट्रायंगल दिख रहा है जहां से हम इस लाइन का स्लोप लिख सकते हैं। वैसे ये कोऑर्डिनेट क्या था, x, y, तो ये x था और ये कितना था y, तो ये भी कितना हुआ y, और ये कितना था ut, तो फिर ये कितना आएगा ut minus y, और ये कितना आएगा x। बात समझ में आ गई? तो हम लोग लिख सकते हैं, अगर वैसे स्लोप तो होता है कि x axis के साथ जो एंगल बनाया गया उसका tan निकालो, बट वो नेगेटिव आएगा। तो ये अगर थीटा है, इस वाले एंगल को हम मान लेते हैं कि this is theta, तो this angle will be pi minus theta. और फिर स्लोप को हम लोग लिख सकते हैं क्या, tan theta. लेकिन हमें tan theta नहीं, पाई माइनस थीटा सिंपली दिखाई दे रहा है, तो हम लोग यहीं से स्टार्ट करते हैं क्या, tan of pi minus theta, and this is this value, और ये वैल्यू कितनी थी, ut minus y, तो this is ut minus y upon this value and this is x। इतनी बात समझने में शायद कोई दिक्कत नहीं होगी। In tan pi minus theta equal to minus tan theta, तो यहां से हमें tan theta मिल गया, tan theta, और इस tan theta की वैल्यू आ जाएगी y minus ut upon x।
और tan theta ही क्या था, यही तो हम लोगों का स्लोप था, मतलब dy upon dx। क्या सारी बातें समझ में आ रही है? स्टेप बाय स्टेप चलते जाएंगे तो हर कुछ क्लियर होता चला जाएगा, ठीक है। ओके, यहां से टाइम निकालते हैं, क्या निकालते हैं, टाइम। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आएगा x dy upon dx, और ut की वैल्यू यहां से आ जाएगी ut is equal to y minus x dy upon dx। ut की वैल्यू कितनी आ गई, ut equal to y minus y minus x dy upon dx। तो यहां से मैं t की वैल्यू मिल गई and that is 1 upon u। <clears throat> T हमें यहां से मिल गया। हम एक्चुअली कोशिश पता है क्या कर रहे हैं, t यहां से भी निकाल लो, किसी तरीके से यहां से भी निकाल लो, दोनों को कर दें बराबर और हमारा काम पूरा, हमारा काम भी बराबर, ठीक। ओके, अब बात ये तो हमको पता चल गया कि t है। अब एक्चुअली t यहां से भी निकालते हैं इस जगह से और देखते हैं कि कैसे निकलेगा। तो ये है t equal to distance upon speed. अब एक बात आती है डिस्टेंस यार कैसे कैलकुलेट किया जाए। वैसे स्लोप tan theta मैंने लिखा है तो स्लोप is negative, और दिख भी रहा है कि y की वैल्यू ut से छोटी है और x y coordinate तो पॉजिटिव है ही क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो ये नेगेटिव हमें दिख रहा है, पहले से दिख रहा है, मतलब tan theta, मतलब कोई एरर नहीं है। डिस्टेंस निकालने का तरीका, वैसे एक फॉर्मूला होता है बट मैं बता देता हूं कि कैसे आता है। सपोज हमने बोला कि कोई पार्टिकल किसी रैंडम पाथ पर चल रहा है और ये डिस्टेंस हमें पता करना है, तो इसको मान लेते हैं ds। तो ds is made of two things, dx मान लो ऐसे जा रहा है ऐसे, और ये dy, तो छोटे छोटे एलिमेंट है, तो यहाँ पर एक x में चेंज आएगा, एक y में चेंज आएगा, तो यहाँ से लिखा जा सकता है ds is equal to root of dx square plus dy square, right. तो अगर टोटल डिस्टेंस निकालना हो तो इसी को इंटीग्रेट कर देना है। तो थोड़ा सा डमी वेरिएबल के फॉर्म में वैसे लिखते हैं जैसे हम सारे इंटीग्रेशंस लिखते हैं, तो इससे dx square अगर कॉमन ले लेते हैं तो ये आएगा 1 plus dy upon dx whole square, और जो dx square root से बाहर निकलेगा वो बन जाएगा dx। तो कभी भी डिस्टेंस निकालना हो तो उसके लिए इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हो। मैंने बता दिया कि कैसे प्रूफ होता है, ठीक है। मतलब डिस्टेंस के लिए root of integral root of 1 plus dy upon dx का होल स्क्वायर dx। Okay, तो हमें ये पता करना है कि डॉग ने जो डिस्टेंस ट्रैवल किया है वो कितना है। ओके, अभी फॉर्मूला मैंने बताया, तो डिस्टेंस का मतलब यहां से लेकर के यहां तक, और वो डिस्टेंस हमने माना था कितना, s।
ठीक है, तो हमें पहले s लिखना है, तो इस छोटे से यहां पर हम एक छोटा सा पार्ट लेते तो उसका डिस्प्लेसमेंट लिखते और वो कितना आता, वो जो डिस्प्लेसमेंट आता वो आता integral root of 1 plus dy upon dx whole square into dx। इतने डिस्टेंस आता है। डिस्टेंस is always, वैसे डॉग ऐसे चल रहा है लेकिन हमें तो कर्व से मतलब है ना, जो भी कर्व है ये। तो हम लोग क्या करते हैं, यहां से लिमिट्स लगा देते हैं। एक्स कोऑर्डिनेट की वैल्यू x से लेकर के L तक जा रही है, तो यहां से हम लोग x coordinate लिखते हैं और वो x से लेकर के L तक जा रहा है। And this is our total distance travelled. ठीक है, this quantity मतलब है पॉजिटिव, मे भी निगेटिव आ सकती है इंटीग्रेशन करने पर, वैसे ये तो पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, और ये लोअर लिमिट है और ये अपर लिमिट है, तो अपर लिमिट तो थोड़ा बड़ा आ रहा है, लोअर लिमिट छोटा आ रहा है, तो this value should be positive. Okay, ठीक है, root is always positive. Distance की वैल्यू हम ऑलरेडी लिख सकते हैं, डॉग का डिस्टेंस, या इसी को ऐसा करते हैं, इसी को v से डिवाइड कर देते हैं, तो 1 अपॉन v, और ये क्या हमें मिल जाएगा, टाइम। वो टाइम मिलेगा जिस टाइम में हमारा डॉग इस P position पर है। ओके, और वो टाइम हम यहां से भी लिख सकते हैं, तो ऐसा करते हैं, इसको यहां पर पुट कर देते हैं, राइट। तो t equal to 1 upon u y minus x dy upon dx, ये मैंने t लिख दिया और ये लिख देते हैं और 1 upon v integral x to L root of 1 plus dy upon dx square into dx। Okay, अगर लिमिट्स हम ना लगाएं और बाद में कंडीशंस पुट कर देंगे तो भी हमारा काम चल जाएगा। ठीक है, तो अभी लिमिट्स नहीं लगाते हैं, छोड़ देते हैं, कंडीशंस पुट कर देंगे कौन कहां पर कब था। एक काम करते हैं, इतने बड़े बड़े डिफरेंशियल इक्वेशन टाइप के दिख रहे हैं तो बड़ा डर लग रहा होगा, तो जब चीजें चैलेंजिंग होती हैं तो फिर उनको सिंप्लीफाई भी करते हैं, तरीके होते हैं, ट्रिक्स होती है। ट्रिक्स का मतलब कैसे क्या तरीका इस्तेमाल करें ये सिंपली सॉल्व हो जाए। तो मुझे तो एक तरीका दिख रहा है, इंटीग्रेशन हटा ही देते हैं। And integration is the reverse process of differentiation. तो अगर हम इसको डिफरेंशिएट कर दें तो ये इंटीग्रेशन वाला पार्ट तो चला जाएगा, तो हो सकता है कुछ राहत मिल जाए। इस v को ले आते हैं इधर इधर। अब v भी कांस्टेंट है, u भी कांस्टेंट है, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको k मान लेते हैं, राइट। K या कुछ भी c मान लो, जो तुम्हारा मन है। तो इसको हम लोगों ने मान लिया कुछ k v upon u, और ये k 1 से बड़ा भी है, ठीक। इसको हमने मान लिया कि this is k।
ओके, इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं तो इंटीग्रेशन का झंझट ही खत्म हो गया। तो k y का differentiation dy upon dx minus first function का डिफरेंशिएशन तो 1 आएगा into second function minus first function into second का differentiation d square y upon dx square, और इसको डिफरेंशिएट कर देंगे तो सिंपली आ गया क्या, 1 plus dy upon dx whole square. Differentiation is the reverse process of integration. तो अगर ये किसी का इंटीग्रेशन इसका लिखना है, इसका मतलब इसका डिफरेंशिएशन ये आ रहा होगा। और यार कभी कुछ लोग बोलते हैं ना कि पता नहीं, मैं तो नहीं बिलीव करता हूँ कि God helps them who help themselves, इतना करने पर ये तो उड़ गया, तो थोड़ी सिंप्लिसिटी आ गई। Now this is minus k x d square y upon d x square, ये तो कट गया, इतना बचा is equal to root of 1 plus dy upon dx whole square. अब यहां से मुझे, जैसे हम लोग लिमिट पुट कर रहे थे तो नहीं क्लियर था कि क्या वैल्यू आ रही होगी। अब लिमिट्स हमने यहाँ पर x2L की, लेकिन यहाँ लिमिट्स हमने हटा दिए, बट हमें एक बात तो पता है कि this is always positive, और अगर ये हमेशा पॉजिटिव है <clears throat> तो इस साइड को भी पॉजिटिव होना पड़ेगा। अभी d2y upon dx2 लिखा हुआ है तो ये निगेटिव होगा तो इसके साथ मैनेज कर लेगा अपना, क्योंकि ये तो पॉजिटिव था। तो हमारे पास ये रिजल्ट आ गया, फाइनली हम लोगों के पास ये रिजल्ट आ गया कि minus k d2y upon dx2 is equal to root of 1 plus dy upon dx का होल स्क्वायर। अब फिर बात आती है कि इसको कैसे इंटीग्रेट करें, राइट। तो अगर इसको हमें इंटीग्रेट करना है, इसको अगर इंटीग्रेट करना है तो फिर एक तरीका है, ये डेरिवेटिव लिख, ये कुछ लिखा है फंक्शन है उसका डेरिवेटिव लिखा हुआ, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, dy upon dx इसको कुछ मान लेते हैं सपोज z, तो इसका अगर दोबारा डिफरेंशिएशन कर देंगे d2y upon dx2 तो वो कितना आएगा, dz upon dx। तो ये बन जाएगा minus k x dz upon dx is equal to root of 1 plus z square. Got the point? ये इतना आ गया। अब थोड़ा सिंप्लीफाई होके दिख रहा है हमें, तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं dz upon root of 1 plus z square, और एक यहां पर k था तो इस k को कर देते हैं राइट साइड पर, और राइट साइड पर आ जाएगा dx upon x। इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं, ओके, तो इसका इंटीग्रेशन होता है साइन इनवर्स हाइपरबोलिक z। वैसे नॉर्मली भी कर सकते हो, बट अगर हाइपरबोलिक फंक्शन यूज करता हूं तो थोड़ा कॉम्पैक्ट रिजल्ट आएगा। वो हाइपरबोलिक फंक्शन भी बता दूंगा क्या होता है, बट इसका जो इंटीग्रेशन आता है that is sine hyperbolic inverse z is equal to, और ये तो वेल नोन है हमारे लिए क्या कि 1 अपॉन x log x लिखा हुआ है, तो this is -1 upon k ln x, और इंटीग्रेट किया तो फिर कुछ कांस्टेंट भी आएगा, तो उस कांस्टेंट को हम लोगों ने मान लिया कि suppose that constant is c। ठीक है, तो अब c पहले पता कर लेते हैं। तो जब x की वैल्यू L थी तो y coordinate कितना था, 0, और स्लोप भी 0 था क्योंकि स्टार्टिंग में डॉग ने ऐसे चलना शुरू किया था। और स्लोप क्या था, स्लोप का मतलब था dy upon dx, मतलब जब x की वैल्यू L थी तो dy upon dx 0 था, तो वो यहां पर पुट कर देते हैं कि z की वैल्यू 0 है जब x की वैल्यू L है, तो यहां से 0 sin hyperbolic 0 equal to 0 is equal to -1 upon k ln L और प्लस c। तो यहां से हमें c की वैल्यू मिल गई 1 अपॉन k ln L। तो अब हमारे पास जो टोटल फंक्शन आ गया वो sine hyperbolic inverse z is equal to -1 upon k ln x और plus 1 upon k ln L। Got the point? तो हम लोग चाहे तो इससे एक माइनस साइन कॉमन भी ले सकते हैं, ठीक। तो अगर माइनस साइन कॉमन लेते हैं तो इसको एक सिंपल फॉर्म में लिख देते हैं sine hyperbolic inverse z is equal to -1 upon k ln x minus ln L, तो this is ln x upon L। तो यहां से फिर z की वैल्यू आ गई sine hyperbolic ln x upon L upon k। और साइन हाइपरबोलिक का <clears throat> जो फंक्शन होता है वो होता है sine hyperbolic x is equal to e to the power x minus e to the power minus x upon 2। तो हम लोग इसको उसके फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहां से z हमें पता है, z हमने किसको माना था, z माना था dy upon dx को। तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं z मतलब dy upon dx is equal to e to the power, और इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, e to the power plus x minus e to the power minus x, तो e to the power ln N x upon L और साथ में 1 upon k minus e to the power minus 1 upon k ln x upon L और अपॉन 2। फिर हम लोगों ने लॉग की प्रॉपर्टीज देखी होंगी, तो एक प्रॉपर्टी होती है e to the power log base e x and this is equal to x। तो वही यहां लिखा हुआ है, इसको एडजस्ट कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। ये 1 अपॉन के पहुंच जाएगा इसकी पावर में और ये वाला 1 अपॉन के भी पहुंच जाएगा इसकी पावर में, लॉग की प्रॉपर्टी। अभी सिंपली लिखा हुआ है x upon L to the power 1 upon k और ये लिखा हुआ है x upon L to the power minus 1 upon k, right. तो इसको हम लोग लिखेंगे तो x upon L to the power minus 1 upon k, इस माइनस को भी ले जाएंगे ना तो यहां पर माइनस आएगा, ठीक। अब ये हो गया प्लस, तो हमारे पास dy upon dx के लिए जो फंक्शन आ गया this is x upon L to the power 1 upon k plus x upon L to the power minus 1 upon k और एक 2 पहले से ही था। अब तो ये शायद पॉलिनोमियल टाइप का दिख रहा है, और अगर ये पॉलिनोमियल टाइप का दिख रहा है तो इसको फिर इजिली इंटीग्रेट किया जा सकता है, राइट। तो अब इसकी कोई जरूरत है नहीं, तो इसको फिलहाल हटा देते हैं। अब हमारे पास dy upon dx का जो फंक्शन आ गया उसको हम ऐसे लिख देते हैं, एक 1/2 लिखा था, लिखा रख देते हैं और इसको लिख देते हैं x to the power 1 upon k और upon L to the power 1 upon k, ठीक। और ये लिखा था x to the power minus 1 upon k और upon L to the power minus 1 upon k, ऐसे ब्रैक करके लिख दिया, राइट। और जो यहां का dx था इसको हमने यहां पर लिख दिया और फिर क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं। तो इसका हम लिमिट्स नहीं लगाते हैं, बाद में वैल्यूज पुट करके चेक करेंगे, मतलब कंडीशंस लिख लेंगे कि पार्टिकल कब कहां था। तो ये आ जाएगा y is equal to half 1 upon L to the power 1 upon k, ये तो लिख लेते हैं, x to the power 1 by k था तो इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, x to the power 1 by k plus 1 upon 1 by k plus 1 और प्लस इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा x, यहाँ प्लस ही था ना, राइट, माइनस था, ये आएगा माइनस, एक माइनस लिखा था ना, ये वाला माइनस हमने ऊपर किया था, तो ये आ गया माइनस, तो यहां पर भी क्या है माइनस, तो x to the power 1 minus 1 upon k upon 1 minus 1 upon k, और एक चीज पहले से लिखी थी 1 upon L to the power minus 1 upon k, तो ये तो हो गया इंटीग्रेशन। अब लिमिट्स नहीं लगाई तो फिर कोई कांस्टेंट लिख देते हैं फिर से, क्या c, उस कांस्टेंट की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। इसके बाद एडजस्ट कर लेते हैं कि क्या फॉर्मूला है। तो अगर c निकालना होगा तो क्या बोलेंगे, जब x की वैल्यू L थी तो y तो जीरो था ना, जब x की वैल्यू L आएगी तो y की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आ जाएगी। तो x को लिख देते हैं L और y को लिख देते हैं जीरो, हमें c की वैल्यू का पता चल जाएगा। ठीक है, ओके। तो यहां से y की वैल्यू को जीरो पुट कर देते हैं 1/2, और x की वैल्यू को L put कर देते हैं, तो L to the power 1 by k, और ये था 1 अपॉन k plus 1, और इसको लिख देते हैं L to the power 1 by k plus 1 minus L to the power 1 minus 1 by k upon 1 minus 1 by k upon L to the power minus 1 upon k और प्लस c। तो L to the power 1 by k एक कैंसिल होगा, ऊपर एक L बचेगा, और यहां से भी L की power minus 1 upon a cancel होगा और वहां पर ऊपर एक L बचेगा। तो हमारे पास जो रिजल्ट आ जाएगा वो 0 is equal to half, और ऊपर बचना था केवल L, तो उसको हम निकाल लेते हैं बाहर, और नीचे बच जाएगा 1 अपॉन k plus 1, तो एक के ऊपर चला जाएगा और नीचे लिख देते हैं 1 प्लस के माइनस, यहां पर भी L बचेगा, बाहर आ गया, और ये कैंसिल हो गया इससे, तो ये बचा k minus 1 upon k, ऐसे, ये था k plus 1 and plus c। तो इस k को भी बाहर निकाल लेते हैं ऐसे, तो ये 1 और 1, तो इसका जो LCM आ जाएगा k L upon 2 upon k square minus 1, इधर आएगा k minus 1 minus k plus 1, तो ये k और k भी कैंसिल हो गया और ऊपर एक -2 आया वो इसके साथ कैंसिल हो गया, तो ये वैल्यू आ गई -2 k L upon k square minus 1।
ये किसकी वैल्यू आ गई, ये प्लस सी था एक्चुअली, राइट, प्लस सी। तो यहां से c की जो वैल्यू आ गई, इसको इधर ले जाएंगे तो आएगा माइनस कितना, k L upon k square minus 1 plus हो जाएगा, जब इधर आएगा तो प्लस। तो हमें यहां से क्या मिल गया, c की वैल्यू मिल गई। ओके, तो ये हमें मिल गई c की वैल्यू। अब इस c की वैल्यू को वापस यहां पर पुट कर देते हैं, जो हम लोगों ने एक्सप्रेशन निकाला था। एक्चुअली हमें तो फंक्शन चाहिए था ना कि पार्टिकल कौन से पाथ पर मूव करेगा, राइट। इस c की वैल्यू को वापस इसी फंक्शन में पुट कर देते हैं, तो हमारे पास जो एक्सप्रेशन आएगा वो y is equal to 1/2, right, और 1 upon L to the power 1 by k x to the power 1 by k plus 1 upon 1 by k plus 1 minus x to the power 1 minus 1 by k upon 1 minus 1 by k और L to the power 1 by k ऊपर कर देते हैं, और प्लस कितना, k L upon k square minus 1, कुछ ऐसा फंक्शन आ गया, राइट। अब ये वैसे देख सकते हो कि x के पावर में लिखा हुआ है 1 बाई के माइनस 1 और ये 1 माइनस 1 बाई के, ठीक। तो ये हमारा फंक्शन आ गया। तो ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन तो हमें मिल गई, ठीक, कि ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन क्या आएगी। अब ये पता करते हैं कि टाइम क्या आएगा। तो अगर हम x की वैल्यू को 0 पुट कर दें, और k हमें पता था v upon you, तो अगर हम x की वैल्यू को 0 पुट कर दें तो यहां पर y मिल जाएगा, y at x equal to 0 is kl upon k square minus 1, और ये नॉन जीरो वैल्यू है, तो x 0। अब ये इक्वेशन था डॉग का पाथ, तो डॉग जब x axis पर पहुंच चुका होगा, मतलब y axis पर पहुंचेंगे तभी तो x की वैल्यू 0 पुट करेंगे। तो जब x की वैल्यू को 0 पुट कर देंगे तो ये डॉग इस y axis पर पहुंच चुका होगा, मतलब इसने कैट को कैच कर लिया होगा, राइट। तो उस समय जो y की वैल्यू आ गई वो KL, और y distance चलाया किसने था, कैट ने चलाया था, तो कितना टाइम लगा था, ut। तो this is equal to ut। और k की वैल्यू कितनी थी, v upon u into L upon v square upon u square minus 1 is equal to ut। तो ये u तो कैंसिल हो गया, इसको और सॉल्व करेंगे तो u l v can, एक मिनट नहीं अभी नहीं कैंसिल हुआ, तो ये v into L upon U, और नीचे से सॉल्व करेंगे तो v square minus u square, एक u square ऊपर आएगा एंड that is U T. तो ये u square से एक u cancel हुआ, बचा ये वाला कैंसिल हुआ, और हमें यहां से टाइम की वैल्यू मिल गई L into v upon v square minus u square. और ये टाइम लोगों ने निकाला भी था। अब सारी बातें आ गई, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी क्या है, टाइम की वैल्यू क्या आ रही होगी, राइट। तो कोई मतलब हाँ ठीक है चीजें बड़ी हैं, बट मैंने बोला तो सब छोटी छोटी बातें होती, तो छोटी छोटी बातें अगर संभल करते चले जाएंगे तो हमें एक बड़ी प्रॉब्लम हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आप देख सकते हो कि कर्व दिख तो रहा है कुछ ऐसा ही होगा, तो ये कर्व अगर सारे कांस्टेंट के फॉर्म में लिखेंगे तो ये कुछ ऐसे आएगा, x to the power a, a x to the power b और minus c x to the power d, कुछ इस टाइप का पॉलिनोमियल टाइप का करवा रहा होगा, ठीक है। तो ये cat dog problem का कंप्लीट डिस्कशन हो गया। Got the point? ठीक, हमने क्या क्या निकाल लिया, टाइम निकाल लिया। सबसे मेन बात थी कि हमने क्या यहाँ पर इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी भी डिफाइन कर ली, तो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी भी डिफाइन कर ली, ठीक। तो हमें पता चल गया कि कैट को डॉग कितनी देर में पकड़ पाएगा, ठीक है। और बाकी जो बिल्कुल शॉर्टकट मेथड था वो हम लोग पहले डिस्कस कर चुके थे, कैसे किया था, रिलेटिव वेलोसिटी से किया था, राइट। तो वो दूसरे लेक्चर में वो 2 मिनट का डिस्कशन है, डायरेक्टली हम बता सकते हैं टाइम, लेकिन इस क्लास में हम लोग कंसर्न थे कि टाइम निकाल लेते ठीक है, बट इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी हमें कैसे डिफाइन करना है, कंसर्न ये था, राइट। तो ट्राई करना एक अच्छी प्रॉब्लम। हाँ, एक ही चीज यहाँ पर मैंने बहुत शॉर्ट में इस्तेमाल कर दी है कि जो साइन हाइपरबोलिक इनवर्स फंक्शन है, ठीक है। अदरवाइज तुम अगर इनवर्स नहीं भी यूज करते हो तब भी तुम इसका इंटीग्रेशन कर सकते हो, लेकिन अब थोड़ा सा लेंथी हो जाता है। तो मैंने डायरेक्टली उसको बोल दिया कि नहीं, dx upon root of 1 plus x square is sine hyperbolic inverse, ये इसका इंटीग्रेशन है। अदरवाइज चाहो तो फिर स्टार्टिंग से लॉग लेके चलना पड़ेगा, लेंथ थोड़ी सी बढ़ जाएगी एक्सप्रेशंस की, तो मैंने डायरेक्टली यूज कर लिया। तुम चाहो तो उसको डायरेक्टली अपने 10+2 स्टैंडर्ड से भी ट्राई कर।